Dosto फाइनली वेट is over. जी हाँ दोस्तों, सैमसंग ने अपनी all new premium Galaxy S20 series को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है और आज की इस वीडियो में हम गैलेक्सी S23 और iQOO 11 को कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा स्मार्टफोन सही रहेगा। इस वाले वीडियो में हम एकदम डिटेल में बात कर रहे हैं, तो अगर आपको मेरा पॉइंट ऑफ व्यू जानना है तो इस वीडियो में एंड तक की बने रहिए। आपके सभी डाउट्स, सब के सब डाउट्स आपके इसी वीडियो में क्लियर होंगे। दोस्तों latest unboxings and tech related videos देखने के लिए मेक श्योर के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो आपको सैमसंग S23 में डिस्प्ले का साइज काफी छोटा मिलता है, आपको 6.1 इंचेस का ही देखने को मिलेगा। वही जगह iQOO में आपको 6.78 इंचेस का काफी बड़ा सा आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। बाकी अगर क्वालिटी की बात की जाए तो वहां पे iQOO winner है। देखिए यहाँ पे सैमसंग में आपको फुल एचडी वाला आपको पैनल मिल जाता है जो कि एक एमोलेड पैनल के साथ में आता है। वही जगह iQOO में आपको जो रेजोल्यूशन है वो आपको क्वाड एचडी वाला मिल जाता है जो कि फुल एचडी से बेटर होता है। तो इसमें आपको डिटेल्स और भी ज्यादा बेटर देखने को मिल जाएंगी। बाकी यहाँ पे भी आपको एमोलेड पैनल ही देखने को मिलेगा, तो एमोलेड पैनल की वजह से आपको कलर्स काफी पंची देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो प्रोटेक्शन है वो सैमसंग में थोड़ी सी बेटर है, आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 2 की मिल जाती है। वही जगह iQOO 11 में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की ही मिलती है। और जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है दोनों में अच्छा है, लेकिन iQOO में और भी ज़्यादा बेटर है। इसमें आपको 144 हर्ट्ज का मिल जाता है, वही जगह सैमसंग में आपको 120 हर्ट्ज का मिल जाता है। और ब्राइटनेस में आपको दोनों में कोई भी इशू नहीं होने वाला है, दोनों में ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है। सैमसंग S23 में आपको यहाँ पे बेसिकली 1715 इसकी मिल जाती है, वही जगह iQOO में आपको थोड़ी सी और बेटर मिल जाएगी, 1800 इसकी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आपकी आउटडोर विजिबिलिटी काफ़ी बेटर होने वाली है। और मैंने iPhone 13 Pro, Samsung S21 FE को भी मैंने यहाँ पे कंपेयर किया था, एक में 1000 निट्स है, एक में 1200 निट्स है, तो वहाँ पे मुझे धूप में कोई भी दिक्कत नहीं आई। बाकी दोनों में आपको HDR10 plus का सपोर्ट मिल जाता है और जो डॉल्बी विजन का सपोर्ट है वो आपको Vivo iQOO में मिलता है, सैमसंग में देखने को नहीं मिलता। तो देखा जाए सैमसंग वाला फोन का डिस्प्ले में खाली एक ही खाली प्लस पॉइंट है, वो है इसकी प्रोटेक्शन। लेकिन अगर iQOO की बात की जाए तो in terms of quality, smoothness और ये सब जितनी भी चीज़ें हैं आपको iQOO का वाली डिस्प्ले में काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो डिस्प्ले को लेकर के आप लोग iQOO की ही तरफ जाइए। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए चिपसेट की, तो यहाँ पे दोनों ही फोन्स में आपको यहाँ पे क्वालकॉम की तरफ से आने वाली स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 मिल जाती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है। 4 nm पे बेस्ड है, जिसके एंटुटू स्कोर आपको कुछ 12.5 लाख से भी ऊपर देखने को मिल जाएंगे। तो परफॉर्मेंस नो डाउट आपको एकदम नेक्स्ट लेवल की दोनों ही फोन्स में देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोनों ही फोन्स में हमको कुछ मार्केटिंग टर्म्स भी हमको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि हमको सैमसंग में आ, मतलब इन्होंने यहाँ पे ये कहा है कि हमें मतलब ये जो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 वाली चिप है ये नॉर्मल चिप नहीं है, इसको हमने अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज किया है। तो इनका ये कहना है। वही जगह वीवो की बात की जाए तो इन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा है, लेकिन इन्होंने एक और चीज़ यहाँ पे एडअप की है V2 chip, जो कि बेसिकली एक सेकेंडरी चिप आप लोग इसको मान सकते हैं। तो ये बेसिकली आपकी जो लो लाइट फोटोग्राफी हो गई और आपकी गेमिंग हो गई उसमें MEMC का काम करता है, मतलब जो फ्रेम रेट्स होते हैं उसको मेंटेन रखेगा, तो आपको स्मूथनेस काफ़ी सही मिल जाएगी। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो परफॉर्मेंस तो आपको दोनों ही फोन्स में एकदम नेक्स्ट लेवल वाली मिलने वाली, कोई भी इशू नहीं आएगा, चाहे तो वीडियो एडिटिंग हो गई, कुछ भी हो गया। इसके बाद अगर यहाँ पे सॉफ्टवेयर की बात की जाए तो यहाँ पे सैमसंग बाजी मार जाता है। यहाँ पे आपको वन UI मिलता है जो कि 5.1 है और बहुत सारे लोग का फेवरेट UI यही है वन UI।
और ये यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 13 पे देखने को मिल जाएगा। बाकी जो iQOO है वो वीवो की ही सब ब्रांड है, तो आपको इसमें वीवो का फन टच ओएस मिलता है जो कि एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड है। दोनों ही में आपको काफ़ी लेटेस्ट यहाँ पे यूआई देखने को मिल जाएगा, अपडेट्स भी आपको काफ़ी अच्छे मतलब टाइम टू टाइम आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन अगर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की बात की जाए तो वो सैमसंग में काफ़ी बेटर है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक हार्डवेयर लेवल की सिक्योरिटी मिल जाती है। क्योंकि यहाँ पे देखिए आपको एक सिक्योर फोल्डर भी देखने को मिल रहा है, तो जिसकी वजह से आपका डेटा बहुत ज़्यादा सिक्योर रहने वाला है। इसके बाद आपको इसमें एनएफसी मिल जाती है, सैमसंग पे मिल जाएगा, और जी जो एज पैनल होता है सभी कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस को लेकर के आप लोग डेफिनेटली सैमसंग की ही तरफ जाइए। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए बैटरी की, तो यहाँ पे सैमसंग में बैटरी का साइज़ काफ़ी कम दे रखा हुआ है। इसका एक रीज़न है क्योंकि यहाँ पे जो डिस्प्ले है उसका भी साइज़ काफ़ी कम है, तो इतना आपको इशू नहीं होगा। बैटरी का बैकअप आपको काफ़ी अच्छा ही देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको three thousand nine hundred M H की बैटरी मिल जाती है, लेकिन चार्जर आपको इसमें इन द बॉक्स में नहीं मिलेगा। लेकिन फ़ोन जो है 25 वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। जब मैंने Samsung S twenty one F E buy किया था तो उसके अलग से मुझे एक चार्जर बाय करना पड़ा 25 वाट का, ये जो आप देख पा रहे हैं। बाकी यहाँ पे जो सैमसंग S23 है ये प्रीमियम फीचर्स के साथ में आता है, जैसे कि wireless charging, reverse wireless charging, जो कि हमको iQOO में देखने को नहीं मिलता। लेकिन अगर iQOO के अगर बैटरी सेटअप की बात की जाए तो इसमें हमको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है और 120 वॉट का चार्जर हमको हमको इसमें इन द बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो बैटरी और चार्जिंग को लेकर के आप लोग iQOO की तरफ जाइए, लेकिन अगर आपको कुछ प्रीमियम फीचर्स अगर आपको एंजॉय करना है जैसे कि wireless charging, reverse wireless charging, तो फिर आप लोग सैमसंग की तरफ जा सकते हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए सिक्योरिटी की, तो आपको दोनों में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा, फेस अनलॉक का ऑप्शन है। अगर यहाँ पे बात की जाए कैमरास की, तो यहाँ पे आपको सैमसंग में 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है जो कि OIS के साथ में आता है। 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलेगा, 10 मेगापिक्सल का आपको इसमें टेलीफोटो लेंस देखने को मिल जाता है जो कि अगेन OIS के साथ में आता है। Vivo iQOO की बात की जाए तो इसमें भी हमको 50 मेगापिक्सल का ही मेन कैमरा मिलता है जो कि OIS के साथ में आता है। 8 मेगापिक्सल का आपको इसमें अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलेगा, 13 मेगापिक्सल का आपको इसमें यहाँ पे जो जूमिंग लेंस नहीं होता है पोर्ट्रेट वाला, वो आपको देखने को मिल जाता है। बाकी आप लोग दोनों में 8K तक की वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे बात की जाए सेल्फी कैमरे की, तो आपको सैमसंग में 12 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, Vivo iQOO में 16 मेगापिक्सल का मिलेगा। और वीडियो शूट करने का ऑप्शन यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली आपको Vivo iQOO में सिर्फ और सिर्फ फुल HD तक की खाली मिलता है, लेकिन सैमसंग में आपको यहाँ पे 4K वाली रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगी। तो अगर कैमरे के लिए अगर आपको कोई अच्छा फोन चूज करना हो तो वो मेरे हिसाब से होने वाला है सैमसंग का, क्योंकि यहाँ पे देखिए कुछ रीजंस है। पहली बात तो सैमसंग का जो ऑप्टिमाइजेशन है कैमरे में वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। आ, जो वीवो है वो तो काफ़ी अच्छा कैमरा मैनेज कर रहा है, लेकिन जो iQOO brand है इसके कैमराज मुझे अभी भी इतने अच्छे नहीं लगे, इसमें मुझे डायनेमिक रेंज में थोड़ा सा इशू लग रहा है। लेकिन सैमसंग की बात की जाए तो इसकी डायनेमिक रेंज भी काफ़ी अच्छी, प्लस यहाँ पे आपको सेल्फी से भी 4K तक की वीडियो शूट करने का ऑप्शन मिलता है। तो डेफिनेटली डेफिनेटली आप लोग कैमरे के लिए सैमसंग की ही तरफ जाइए, आप लोग इस मामले में iQOO को स्किप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे बात की जाए वेरिएंट और एक की, तो यहाँ पे दोनों फोन यहाँ पे दो दो वेरिएंट में लॉन्च किए गए हैं। लेकिन यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप लोग सैमसंग का फोन बाय कर रहे हैं, इसमें जो वन ट्वेंटी जी बी वाला जो वेरिएंट है उसमें आपको U F S four point O की स्टोरेज देखने को नहीं मिलेगी, U F S three point one की मिल रही है। लेकिन जो इसका हायर जो वेरिएंट है टू फिफ्टी सिक्स वाला, उसमें आपको U F S four point O की स्टोरेज मिल जाएगी। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की, तो देखिए यहाँ पे सैमसंग वाला फ़ोन एक काफ़ी सही डील लेकर के आता है। जैसे कि जो इसकी डिस्प्ले है उसमें प्रोटेक्शन काफ़ी अच्छी है, बाकी फीचर्स के मामले में ये आईक्यू से थोड़ा पीछे हो जाता है। बाकी जो इसका सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है वो काफ़ी नेक्स्ट लेवल वाला है। बैटरी और चार्जिंग को लेकर के तो नहीं, लेकिन जो चार्जिंग को लेकर कुछ प्रीमियम फीचर्स हैं जैसे कि वायरलेस चार्जिंग। बाकी जो कैमरा है उसमें हाँ एक और चीज़ जो इसमें आईपी रेटिंग है, ये फोन एक वाटर प्रूफ भी है। बाकी अगर यहाँ पे Vivo iQOO की बात करें तो ये फोन आपको तभी लेना चाहिए जब आपको डिस्प्ले की क्वालिटी एकदम नेक्स्ट लेवल वाली चाहिए हो। बाकी यहाँ पे जो बैटरी है और यहाँ पे चार्जर 120 वाट का आपको इसमें इन the box मिल जाता है, जो कि कोई भी फ्लैगशिप फोन में आपको जल्दी अब देखने को नहीं मिल रहा है। तो I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। दोस्तों आप वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं।